अस्सलाम वालेकुम। तो बच्चों, यहाँ पर ज्योग्राफी का सबक नंबर नौ, नवी जमात का है ये, जिसे हम शुरू कर रहे हैं। यहाँ पर आपको सभी सवालों के जवाब देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक में हम देखेंगे दर्जे ज़ैल के दरमियान होने वाली Tijarat की दर्जा बंदी कीजिए। यहाँ पे हमें दर्जा बंदी करना है। तो दाखिली Tijarat में और बैनुल अक़वामी Tijarat के बीच हमें इन यहाँ पे दिए हुए अलीफ, बे, जीम, दाल, हे और को हमें यहाँ पे रखना है। तो मैंने रखा है नंबर वन में महाराष्ट्र और पंजाब, ये दाखिली Tijarat है, लासलगांव और पूना, ये दोनों हो गए। अब बैनुल अक़वामी Tijarat में भारत और जापान, चीन और कनाडा और भारत और यूरोपियन यूनियन। सवाल नंबर दो, दर्ज ज़ैल बयानात के लिए दरामद या बरामद में से मुनासिब लफ्ज़ चुन कर लिखिए। तो अलिफ में है भारत वस्ती मशरिकी एशिया के मुल्कों से मादनी तेल खरीदता है, तो ये दरामद करता है। बे में देखेंगे कनाडा से एशियाई मुल्कों को फ़रोख्त के लिए गेहूं भेजा जाता है, तो यहाँ ये बरामद करता है। जीम में हम देखेंगे जापान ओपेक ममालिक को मशीनी आलात भेजता है, तो यहाँ पे ये बरामद करता है। अगला सवाल नंबर तीन, दर्ज ज़ैल में से गलत बयान को दुरुस्त करके दोबारा लिखिए। तो यहाँ अलिफ में है भारत एक खुद कुफैल मुल्क है, तो इसका जवाब है भारत खुद कुफैल मुल्क नहीं है। फिर सवाल बे, जिस जगह किसी शय की पैदावार यानी इजाफी होती है वहाँ उसी उस शय की तलब नहीं होती। तो ये बे में हम देखेंगे, इसका जवाब है ये देखिए नंबर दो में, जिस जगह किसी शय की पैदावार इजाफी होती है वहाँ उस शय की तलब नहीं होती। तो जवाब है जिस जगह किसी शय की पैदावार इजाफी होती है वहाँ से दूसरी जगहों को उससे की फराहमी की जाती है, यानी ज़्यादा हो जाता है तो क्या करते हैं, उसे दूसरी जगह पे भेज दिया जाता है ताकि वहाँ के लोगों को भी वो मिल सके। अगला सवाल तीन है यहाँ जीम में, मुकामी Tijarat के मुकाबले में बैनुल अक़वामी Tijarat तिजारती सरगर्मियाँ सहल और आसान होती हैं। तो यहाँ पे देखिए तीसरे में सवाल का जवाब है कि मुकामी Tijarat के मुकाबले में बैनुल अक़वामी तिजारती सरगर्मियाँ मुश्किल और पेचीदा होती हैं। अगला सवाल यहाँ पर है दाल, जुनूबी मशरिकी एशियाई ममालिक में मुआशी तरक्की और समाजी व सकाफती हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए सार्क तंजीम काम करती है।
तो हम यहाँ पर देखेंगे चौथे में, चौथे का जवाब यहाँ है, जुनूबी मशरकी एशिया ममालिक में मुआशी तरक्की और समाजी व सकाफती हम आहंगी फ़रोग़ के लिए आसियान तंजीम काम करती है। अगला है यहाँ पर एक्स्ट्रा भी मालूमात में मैं आपको जवाब दे रही हूँ। तो ये पांचवा सवाल है, जम्मू और कश्मीर में पैदा होने वाला सेब तलब रखने वाले दुनिया के दीगर ममालिक को भेजा जाता है। तो जवाब है, जम्मू और कश्मीर में पैदा होने वाले सेब तलब रखने वाले भारत के दीगर रियासतों को भेजा जाता है। छठा सवाल है, एक ही मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली तिजारत को बैनुल अक़वामी तिजारत कहते हैं। तो जवाब है, एक ही मुल्क की मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली तिजारत को मुकामी या देखिए मुकामी या दाखिली तिजारत कहते हैं। सवाल सात, आलमी तिजारती तंजीम का सदर दफ्तर न्यूयॉर्क में है। तो जवाब, आलमी तिजारती तंजीम का सदर दफ्तर जिनीवा में है। सवाल आठ, यूरोपीय यूनियन यूरोपियन यूनियन का सदर दफ्तर ब्रुसेल्स यानी बेल्जियम में है। तो जवाब है ये बयान सही है, यानी सही है। नौ सवाल, ओपेक तंजीम के रुकन ममालिक की तादाद सत्ताईस है। तो जवाब है ओपेक तंजीम की रुकन ममालिक की तादाद बारह है। तो ये बारह वाला सही है। अगला सवाल दस, सार्क जुनूब मशरकी एशिया ममालिक की इलाकाई तंजीम है। जवाब, सार्क जुनूबी एशियाई ममालिक की इलाकाई तंजीम है। और यहाँ पे ग्यारह सवाल है, ओपेक यानी आपेक है, जुनूबी एशिया के ममालिक की इलाकाई तंजीम है। जवाब, आपेक जो है एशियाई बहरुल काहिल के इलाके के ममालिक की तंजीम है। सवाल बारह, ब्रिक्स तंजीम का सदर दफ्तर दिल्ली में है। तो जवाब है ब्रिक्स यानी तंजीम का सदर दफ्तर चीन के शहर शंघाई में है। ये देखिए, ये जवाब सही है। तो यहाँ पे अगला सवाल चार है, दर्ज ज़ैल मिसालों में तिजारत के इकसाम पहचान कर लिखिए। तिजारतों के इकसाम को आपको पहचानना है। अलिफ में है, सीमा ने किराना दुकान से शक्कर खरीदी। तो ये क्या है? ये खुर्दा, ये देखिए खुर्दा तिजारत है। बे में हम देखेंगे महाराष्ट्र के किसानों से सूरत के तिजारों ने ताजिरों ने कपास खरीदी यानी कापुस खरीदा। तो ये क्या, कौन सा ये तिजारत है? ये दाखिली तिजारत है। जीम में हम देखेंगे समीर ने अपने खेत के अनार ऑस्ट्रेलिया बरामद किए। तो कहाँ से किए उसने? बैनुल अक़वामी तिजारत है ये। अब दाल में हम देखेंगे काशिफ ने थोक बाजार से अपनी दुकान के लिए दस थैले गेहूं और पांच थैले चावल खरीदे। तो उसने क्या किया? ये थोक तिजारत की।
अगला यहाँ पे देखिए तिजारतों की और भी किस्म है, यहाँ तिजारत बताई गई, यहाँ तिजारत की किस्म है। तो अगला है यहाँ पर भारत ने सऊदी अरब से मादनी तेल दरामद किया, तो ये दो तरफा बैनुल अक़वामी तिजारत है। छह में देखेंगे भारत यूरोपीय यूनियन के ममालिक को कपड़ा बरामद करता है, तो यहाँ पे है कसीर रुकनी बैनुल अक़वामी तिजारत। सातवें में है अक्षय ने अमेज़न कंपनी से किताबें खरीदी, तो ये ऑनलाइन ट्रेडिंग है। आठवें में है stamp deal company inter Snapdeal company internet की वसातत से पैदावार की मालूमात देती है, तो ये ई मार्केटिंग है। अगला सवाल पांच, दर्ज ज़ैल सवालों के मुख्तसर जवाब दीजिए। अलिफ में है, पहले यहाँ पे मैं सभी सवाल पढ़ लेती हूँ आपको और सबको जवाब बारी बारी देंगे। तो अब अलिफ में है तिजारत की इकसाम की दर्जाबंदी दिखाने वाली जदुल बनाइए। बे में है, तो चलिए जवाब ही पहले देख लेते हैं। ये देखिए पहले का जवाब है यहाँ पे, ये तिजारत की तकसीम की यहाँ पर फ्लो चार्ट बना हुआ है, दर्जाबंदी की गई है, तो तिजारत की किस्में बताई गई हैं। तो यहाँ पर देखिए अशिया की मुकदार की मुताबिक, अशिया कितनी मुकदार की है उसके हिसाब से यहाँ पर थोक तिजारत और खुर्दा तिजारत। दूसरा है यहाँ पे इलाकाई वुसअत के मुताबिक, तो यहाँ पे कौन सा है, मुल्की और दाखिली तिजारत, बैनुल अक़वामी और खारजी तिजारत, और इनमें दरामद और बरामद का काम यहाँ पे देखिए। तो ये हो गया हमारा अगला सवाल बे में है, तिजारती तवाज़न की इकसाम में फ़र्क बताइए। तिजारती तवाज़न में फ़र्क बताना है। जवाब है पहला पॉइंट, गैर मुआफिक तिजारती तवाज़न, जब दरामदात की कीमत और बरामदात की कीमत से ज़्यादा होती है तो उससे गैर मुआफिक तिजारती तवाज़न पैदा होता है। पॉइंट टू, मुआफिक तिजारती तवाज़न, अब जब बरामदात की कीमतें दरामद की कीमत से ज़्यादा होती है तो उससे मुआफिक तिजारती तवाज़न वाक़ होता है। पॉइंट थ्री, मुतवाज़न तिजारत, जब बरामदात और दरामदात दोनों की कीमतें तकरीबन यकसा होती हैं तो उसे मुतवाज़न तिजारत कहा जाता है। अब यहाँ पे अगला सवाल जीम है, आलमी तिजारती तंजीम के मकासद लिखिए। अब यहाँ पर देखिए सवाल तीन, आलमी तिजारती तंजीम के मकासद हैं। पहला पॉइंट, बैनुल अक़वामी तिजारती अमूर के लिए प्लेटफॉर्म फराहम करना। पॉइंट टू, तिजारती तनाज़ात को हल करना। पॉइंट थ्री, रुकन ममालिक की तिजारती पॉलिसी पर नज़र रखना। पॉइंट फोर, तरक्की पजीर ममालिक को तकनीकी ताउन और तरबियत फराहम करना। अगला सवाल है यहाँ पर दाल, ओपेक और आपेक तिजारती तंजीमों के अफ़ाल का फ़र्क लिखिए। यानी इसके काम का जो है वो फ़र्क बताना है हमें। तो यहाँ पर हम देखेंगे ओपेक और आपेक। तो हम पहले ओपेक के पॉइंट्स देख लेते हैं। नंबर वन, ओपेक मादनी तेल पैदा करने और बरामद करने वाले ममालिक की तंजीम है। पॉइंट टू, ये तंजीम मादनी तेल की बैनुल अक़वामी तिजारत को कंट्रोल करती है। पॉइंट थ्री, रुकन ममालिक की मादनी तेल की पैदावार और कीमतों को कंट्रोल करती है। पॉइंट फोर, मादनी तेल की बरामदात में मुआफ़िकत पैदा करती है। अब आपेक में हम देखेंगे पॉइंट वन, आपेक एशिया बहरुल काहिल के ममालिक की इलाकाई तंजीम है। पॉइंट टू, एशिया बहरुल काहिल के इलाके में आज़ादाना तिजारत और मुआशी ताउन को फ़रोग़ देती है। पॉइंट थ्री, रुकन ममालिक में इलाकाई और तकनीकी ताउन को फ़रोग़ देती है। पॉइंट फोर, रुकन ममालिक में मुआशी और तकनीकी ताउन में हम आहंगी लाती है। अगला सवाल हम देखेंगे, हे बर आज़म एशिया की अहम तिजारती तंजीमों के अफ़ाल लिखिए। यहाँ पर देखिए तो जवाब है यहाँ पे आसियान यानी एशियन बर आज़म एशिया के अहम तिजारती तंजीम है। इसके काम मंदरजा ज़ैल है। इसका पहला पॉइंट, जुनूब मशरकी एशियाई ममालिक में मुआशी तरक्की को फ़रोग़ देना। पॉइंट टू, रुकन ममालिक के दरमियान समाजी और सकाफती हम आहंगी को फ़रोग़ देना। पॉइंट थ्री, इलाकाई अमन व सलामती की हौसला अफजाई करना। पॉइंट फोर, रुकन ममालिक को मज़ीद तिजारत के लिए टैक्स में मुराआत देने की तरग़ीब देना। अगला सवाल आखिरी, वाव, किसानों के नुक्ते नज़र से फ़रोग़ कारी की अहमियत लिखिए। यहाँ पर आखिरी सवाल है ये हमारा। तो यहाँ पे किसानों के नुक्ते नज़र से, तो ये देखिए छठा सवाल हमारा, जवाब का पहला पॉइंट है, रिवायाती तरीके से काश्तकारी करने वाले किसान मुकामी बाजार में अपनी फसल और सब्जियां फ़रोख्त करते रहते हैं। इनको यहाँ फसल के मुनासिब कीमत नहीं मिलती, जिससे उनको नुकसान उठाना पड़ता है। पॉइंट टू, फ़रोख्तकारी से वाकिफ़ कार और इस पर अमल करने वाला किसान अपनी पैदावार को साफ करता है, इसको अच्छी तरह दीदा ज़ेब पैकिंग करता है। इसके बाद शहरों के सुपरमार्केट या मॉल वगैरह से राब्ता करता है और उसके सामने अपने पैदावार की खूबियाँ, दर्जा और कीमत की मालूमात देता है। पॉइंट थ्री, इसकी पेशकश से मुतासिर होकर सुपरमार्केट इससे माल की इश्तिहारबाजी करते हैं और उसको फ़रोख्त करने के लिए रखते हैं। पॉइंट फोर, इस तरह फ़रोख्तकारी की तरीके इख्तियार करके किसानों को एक बड़ा बाज़ार मिलता है। इसके माल के पहले के मुकाबले में ज़्यादा कीमत हासिल होती है। पॉइंट फाइव, मुस्तकिल गाहक इस दस्तयाब हो जाने के बिना पर इसकी पैदावार को रफ्तार मिलती है। इस तरह से ये मुद्दा नुक्ते नज़र से फ़रोख्तकारी मुफीद, किफ़ायती और मुनाफा देने का बाज़ बनती है। अगला सवाल सात है यहाँ पर, ब्रिक्स तंजीम की मकासद क्या है? तो जवाब का पहला पॉइंट, अपने ग्रुप में शामिल ममालिक की मईशत की बेहतरी के लिए फंड फराहम करना। पॉइंट टू, बाहमी मुआशी तआवुन को फ़रोग देना। पॉइंट थ्री, मुआशी तहफ़्फ़ुज़ को मुस्तहकम करना। सवाल आठ, दरामद और बरामद का फ़र्क वाज़ेह कीजिए। अब दरामद और बरामद के बारे में हम पॉइंट वाइज पढ़ेंगे। दरामद में पहला पॉइंट है, दरामद का मतलब है कि जिन अशिया खिदमात के हमारे मुल्क में किल्लत है उनको दूसरे ममालिक से ख़रीदना। पॉइंट टू, दरामदात की कीमत अगर बरामदात से ज़्यादा हो तो गैर मुआफ़िक तिजारती तवाज़ुन वाक़ होता है। पॉइंट थ्री, गैर मुआफ़िक तिजारती तवाज़ुन से मुल्क की मईशत पर मनफी असर पड़ती है, यानी नेगेटिव असर पड़ता है। अब बरामद में पहला पॉइंट है, बरामद का मतलब है जो अशिया खिदमात हमारे मुल्क में इजाफी है, यानी ज़्यादा पैदावार अगर हो गई तो उन्हें दूसरे ममालिक को फ़रोख्त करना यानी बेच देना। पॉइंट टू, बरामदात की कीमत दरामदात से ज़्यादा हो तो मुआफ़िक तिजारती तवाज़ुन बनता है। अब पॉइंट थ्री है यहाँ पर, मुआफ़िक तिजारती तवाज़ुन से मुल्क की मईशत की तरक्की में इजाफा होता है। अब यहाँ पे पॉइंट सवाल नौ, दाखिली तिजारत और बैनुल अक़वामी तिजारत का फ़र्क वाज़ेह कीजिए। तो ये दाखिली तिजारत और यहाँ बैनुल अक़वामी तिजारत को हम पॉइंट वाइज पढ़ेंगे। पहला पॉइंट है दाखिली तिजारत का, एक ही मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों के दरमियान होने वाली तिजारत को दाखिली यानी अंदरून मुल्क तिजारत कहते हैं। जैसे कि पूना में कोई चीज़ उगी और उसे बेचने के लिए क्या हुआ कि यहीं पे हमने गुजरात में बेच दिया, तो ये हो गई दाखिली तिजारत। इसका दूसरा पॉइंट है, मुल्क के जिन इलाकों में इजाफी पैदावार होती है वहाँ से उस इलाकों उन इलाकों को भेजी जाती है जहाँ उसकी किल्लत पाई जाती है। ये भी सही बात है ना, जहाँ ज़्यादा उग रहा है वहाँ पे अब बेइफरादी से वो खराब भी हो जाएगा ना, तो उससे बेहतर है दूसरी जगह भेज दिया जाए।
सॉरी, पॉइंट थ्री, मुल्क के ज़ाब्तों के मुताबिक दाखिली तिजारत निस्बतन आसान होती है। अब बैनुल अक़वामी तिजारत की पॉइंट्स हम देखेंगे तो पहला पॉइंट है, एक मुल्क की दूसरे मुल्क से की जाने वाली तिजारत को बैनुल अक़वामी तिजारत कहते हैं। यानी एक कंट्री से, एक देश से दूसरे देश को इस तरह से बेचना और ख़रीदने को बैनुल अक़वामी तिजारत कहते हैं। दूसरा है पॉइंट, मुल्क में जिस शय की पैदावार इजाफी होती है उसकी बरामद की जाती है और जिस शय की किल्लत होती है उसकी दरामद की जाती है। तो दू, दूसरे ममालिक से उसकी दरामद की जाती है। तो पॉइंट थ्री है, दो या दो से ज़्यादा ममालिक के दरमियान किया जाने वाला कारोबार निस्बतन मुश्किल और पेचीदा होता है। अब यहाँ पे सवाल दस, इश्तिहारबाजी के दौरान मुनासिब ज़ाब्तों की पाबंदी ज़रूरी है। तो जवाब का पहला पॉइंट है, अक्सर पैदावारी तंजीमों के इश्तिहारात गलत फरेबकारी पर मबनी होते हैं और ग्राहकों को धोखा देते हैं। पॉइंट टू, अपने माल की खूबियां बताने की बजाय मुकाबिल कंपनियों के माल की बुराइयां गंवाने पर जोर देते हैं, यानी गिनवाते हैं वो बुराइयों को। पॉइंट थ्री, इस तरह की इश्तिहारबाजी से पैदावारी तंजीम अपना एतबार खो देती है। पॉइंट फोर, ग्राहकों का भरोसा हासिल करने के लिए इश्तिहारबाजी करते वक्त ज़ाब्तों पर अमल करना ज़रूरी होता है। अब यहाँ पे देखिए सवाल छः शुरू हो गया है। अब यहाँ जदूल है, ये एक जदूल बना हुआ है, यहाँ पर आप नीचे देखेंगे। इस जदूल में चंद ममालिक यानी 2014-15 की दरामदात और बरामदात का तकवीमा 10 लाख मिलियन डॉलर में दर्ज है। इस शुमारियाती मालूमात से मुस्तल सतूनी तरसीम बनाइए। सतूनी तरसीम का बगौर मुताला करके उन ममालिक की तिजारती तवाज़न के बारे में मुख्तसर लिखिए। तो यहाँ पर देखिए सतूनी तरसीम हमने एक बना दी है और इसी से मुतालिक एक मुख्तसर सा यहाँ पर उसके बारे में बताया जा रहा है। तो पहले मुल्क चीन है, भारत है, ब्राज़ील और रियासत हाय मुत्तहिदा यानी अमेरिका, और यहाँ पे बरामदी कद्र है उनकी, यहाँ दरामदी कद्र है उनकी। तो यहाँ पे ये जो रेट दिया हुआ है इसको यहाँ पे प्लस किया गया है, प्लस के ऊपर से यहाँ पे फ़र्क बताया जा रहा है। इसी तरह से भारत का यहाँ पर दोनों को नफ़ी की गया है, नफ़ी में उसका फ़र्क यहाँ पर 108 बताया जा रहा है, जबकि यहाँ पे प्लस में चीन का एक सौ तिरासी बताया गया था। ब्राज़ील का यहाँ पर दोनों माइनस किया गया है, नफ़ी किया गया है, तो फ़र्क आया है इक्यावन रुपये का, इक्यावन अब यहाँ पर बताया गया है। रियासत हाय मुत्तहिदा यानी अमेरिका का यहाँ पर बरामद और दरामद दोनों को यहाँ पे नफ़ी किया गया और यहाँ पर उसका फ़र्क बताया गया है कि 870। अब यहाँ पर नंबर वन में हम देखेंगे कि इसका हम मुख्तसर सा जायज़ा लेते हैं। मुआफिक तिजारती तवाज़न चीन है।
दूसरा है यहाँ पे गैर मुआफिक तिजारती तवाज़न, तो भारत और ब्राज़ील रियासत हाय मुत्तहिदा, यानी जो मुआफिक तिजारत किया गया वो चीन ने किया। यहाँ पर देखिए, आप देखिए ये तरसीमी में। और दूसरा है यहाँ पे गैर मुआफिक तिजारती तवाज़न, तो भारत ब्राज़ील, तो भारत और ब्राज़ील का जो यहाँ पर है वो तवाज़न जो है वो कम तर है, गैर मुआफिक है। और तीसरा यहाँ पर है सबसे ज्यादा कारोबार चीन और अमेरिका दोनों ने किया, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं उनका ग्राफ कैसे ऊंचा ऊंचा जा रहा है, देखिए यहाँ पे दोनों को। और यहाँ पे चौथे पे है कि सबसे कम कारोबार ब्राजील ने किया, तो यहाँ आप ग्राफ के हिसाब से भी देख सकते हैं सबसे कम ग्राफ की ऊंचान है यहाँ पर। पांचवें नंबर पे हम देखेंगे आलमी तिजारत में बालादस्ती चीन और अमेरिका ने किया। आलमी तिजारत यानी दुनिया भर में भी जो तिजारत हुई उसमें भी ये दोनों ने सबसे अच्छा मुकाम हासिल किया है। और छठा है आलमी तिजारत में गैर अहम, तो जो सबसे कम जो आलमी तिजारत में किया है वो भारत और ब्राजील दोनों है। हम यहाँ तरसीमी में इन्हें देख सकते हैं। और इसी तरह से मैंने ये तरसीम को अच्छे से यहाँ पर आपको दिया है, इसे समझ लीजिए और इस तरह से आप बनाने की कोशिश करिए। अब यहाँ पे सवाल नंबर पाँच, सिर्फ एक जुमले में जवाब लिखिए। तो पहला सवाल है तिजारत यानी क्या? जवाब, गाहक और तिजारत ताजिर के दरमियान, गाहक और ताजिर यानी खरीदने वाला और बेचने वाला के दरमियान अशिया का लेन देन या खरीद फरोख्त को तिजारत कहते हैं। दूसरा सवाल, तिजारत को अहम मुआशी सरगर्मी क्यों समझा जाता है? जवाब है, तिजारत एक अहम मुआशी सरगर्मी समझी जाती है क्योंकि मुआशरे के अफराद की मुआशी ज़िंदगी का इन्हिसार एक दूसरे पर होता है। यहाँ पे तीसरा सवाल, इजाफी पैदावार का क्या क्या किया जाता है? तो जवाब है, इजाफी पैदावार की फराहमी किल्लत वाले इलाकों को उनकी तलब के मुताबिक कर दी जाती है। अगला सवाल चार है, ज़माना कदीम और अहद वस्ता में तिजारत किस तरह से की जाती थी? तो जवाब है, ज़माना कदीम और अहद वस्ता में तिजारत के लिए अशिया के तबादले का निज़ाम बार्टर सिस्टम राइज था, बार्टर सिस्टम। तो पांचवा सवाल है यहाँ पर, तिजारत में रुपए पैसों यानी करेंसी का इस्तेमाल क्यों शुरू हुआ? तो जवाब है, अशिया के तबादले के तरीके में अशिया की कीमत के तई में दुश्वारी पेश आती थी, इसीलिए रुपए पैसे का इस्तेमाल शुरू हुआ। सवाल छः, आज भी अशिया के तबादले का निज़ाम कहाँ राइज है? तो जवाब है, आज भी दूर दराज इलाकों और आदिवासी कबाइल में कलील पैमाने पर अशिया के तबादले का निज़ाम राइज है। अगला सवाल सात, गैर मरई Tijarat यानी क्या? तो जवाब, कीमत अदा करने के बाद जब खिदमात का तबादला होता है तो उसे गैर मरई Tijarat या कारोबार कहते हैं। सवाल आठ, Tijarat की तकसीम किन बुनियादों पर की जाती है? तो जवाब का पहला पॉइंट है अशिया की तादाद के मुताबिक और सेकंड पॉइंट है इलाकाई वुसअत के मुताबिक Tijarat की तकसीम दर्जाबंदी की जाती है। सवाल नौ, इलाकाई वुसअत के मुताबिक Tijarat की किस्में कौन सी हैं? तो जवाब है इलाकाई वुसअत के मुताबिक मुकामी, इलाकाई, कौमी और बैनुल अक़वामी, इस तरह Tijarat की चार किस्में हैं। अगला सवाल नौ, इलाकाई वुसअत के मुताबिक Tijarat की किस्में कौन सी हैं? तो जवाब है इलाकाई वुसअत के मुताबिक मुकामी, इलाकाई, कौमी और बैनुल अक़वामी, इस तरह की चार किस्में हैं। ये रिपीट हो गया है सवाल नौ। तो चलिए दसवें पे, आलमी Tijarat तंजीम के रुकन ममालिक की तादाद कितनी है? तो जवाब, आलमी तिजारती तंजीम के रुकन ममालिक की तादाद एक सौ तिरपन है। सवाल ग्यारह, यूरोपीय यूनियन के रुकन ममालिक की तादाद कितनी है? तो जवाब, यूरोपीय यूनियन के रुकन ममालिक की तादाद सत्ताईस थी। 2017 में बरतानिया के इन यूनियन से निकल जाने की वजह से सिर्फ 26 रह गई। अगला सवाल बारह, मादनी तेल की पैदावार और बरामद करने वाली तंजीम ओपेक का सदर दफ्तर कहाँ है? तो जवाब, <coughs> सॉरी थोड़ी तबीयत ख़राब है इसलिए बार बार खांसी आ जा रही है। मादनी तेल की पैदावार और बरामद करने वाली तंजीम ओपेक का सदर दफ्तर ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में है। सवाल तेरह, सार्क तंजीम का सदर मुकाम कहाँ है? जवाब, सार्क तंजीम का सदर दफ्तर नेपाल की राजधानी काठमांडू में है। सवाल, सार्क तंजीम के रुकन ममालिक की तादाद कितनी है? तो जवाब, सार्क तंजीम के रुकन ममालिक की तादाद आठ है। यहाँ पर देखिए ये पूरा हमने लिख के दे दिया कि ये आठ है इसकी तादाद। अगला सवाल पंद्रह, अपेक तंजीम का सदर दफ्तर कहाँ है? तो जवाब, अपेक तंजीम का सदर दफ्तर सिंगापुर में है। सोलह सवाल, ब्रिक्स का तंजीम के रुकन ममालिक के नाम लिखिए। तो जवाब है ब्राजील, रूस, भारत, चीन, जनूबी अफ्रीका, ये ममालिक ब्रिक्स तंजीम के मेंबर हैं। सवाल सत्रह, आसियान तंजीम का सदर दफ्तर कहाँ है? तो जवाब, आसियान तंजीम का सदर दफ्तर इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है।
तो बच्चों, यहाँ पर हमारा पार्ट वन ख़त्म होता है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए mere Channel को, लाइक करिए और अपने Urdu Medium दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए। और मिलते हैं इस, इसी सबक के पार्ट टू में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।